क्या आप भी अपनी जिंदिगी में किसी बुरी आदत से परशान है, जो हो सकता है जाने अन जाने आपको जिंदिगी में आगे बढ़ने से रोक रही है है, कोई भी बुरी आदत, हो सकता है वो नशा हो किसी तरह का, हो सकता है porn addiction हो, हो सकता है unhealthy eating habits हो, हो सकता है time waste करना हो, या किसी तरह की addiction हो, social media की addiction, TV या video games, या mind में negative विचारों का आना ही हो, देखो इन में से कोई भी once in a while हो, तो चलता है, लेकिन अगर ये आदत बन जाएं, तो कभी भी हम जहां पहुंचना चाहते हैं, वहां नहीं पहुंच सकते हैं, क्योंकि बुरी आदते हैं हमारी success में सबसे बड़ी रुकावटे होती हैं, तो आज इस वीडियो में आपके साथ share करूँगा 100% proven scientific method जो आपके brain में कुछ neurological changes और आपके subconscious mind में pattern के level पर changes कर सकता है, जिससे आप अपनी जिन्दगी को health, wealth, happiness और success की तरफ लेकर के जा सकते हैं, तो देर किस बात की, let's get started! क्या आप जानते हैं हर बुरी आदत, आदत ही क्यों बन जाती है? सिर्फ एक वज़े से, और वो है instant pleasure, यानि उससे एकदम से मिलने वाला मज़ा. अच्छा, Sigmund Freud ने इसे pleasure principle में बहुत ठीक से समझाया है, कि ये जो instant gratification है, या instant pleasure है, या जिसकी वज़े से हमें ये temptations होती हैं, ये क्यूं होता है? क्यूंकि हमारा brain जो सबसे पहली चीज़ चाहता है, वो है success नहीं है, money भी नहीं है, वो है pleasure. हमारे brain को जो सबसे पहली चीज़ चाहिए, वो चाहिए मज़ा. नहीं, नहीं, आपकी इसमें कोई गलती नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है, ये गलती है आपके brain की. तो जब भी आपके brain को pleasure chemicals मिलेंगे न, तो वो और जादा pleasure chemicals लेना चाहेगा, और वो biologically ऐसे changes पैदा करेगा, ऐसे chemicals release करेगा, जिससे आप वो addiction या वो आदत या वो काम बार-बार करेंगे. Sigmund Fright की एक और research बताती है, कि जो आपको कल को मिलेगा, आज pain ले रहे हो, कल को pleasure मिलेगा, आज pleasure ले रहे हो, कल को pain मिलेगा, तो जो कल को मिलेगा, वो 3 to 47 times ज्यादा मिलेगा. पता नहीं, शायद ये कुदरत या universe भी bank के system से चलती है, जो आज लगाती रहती है. और अगर आज आपने कोई घलत pleasure के चक्कर में आप पड़ गए, तो उसके जो negative consequences होंगे, note down my words, जो negative consequences होंगे, वो 3 गुना से लगभख लगभख 50 गुना तक ज्यादा मिलने वाले. अगर आज आप अपनी healthy habits को maintain करते हैं, तो जो कल को health मिलेगी, वो आज के जो छोटा सा pain आपने लिया है, उससे 50 गुना तक ज्यादा मिल सकती है. और अगर आज आप कुछ गंद अपने इस शरीर को dustbin समझ के इसके अंदर डाल रहे हैं, तो उसका जो pain मिलेगा, वो 50 गुना तक ज्यादा मिल सकता है. और ठीक यह हर bad, हर negative habit पर अपलाई है. Habit पर, मैंने बोला ना, once in a while अगर कुछ होता है, तो ठीक है, लेकिन अगर वो habit है, तो उस पर यह apply होता है. तो अब इसके लिए, मैं आपको एक, मैंने बोला था ना, hundred percent proven scientific method बताऊँगा. यह आपके brain को rewire करने की टेकनीक है. neurological level पर, आपके brain के cells के level पर यह rewire करेगी आपको. तो आप तयार हैं इसको सीखने के लिए. और अगर आप चाहेंगे कि मैं इसका एक proper visualization video बना करके upload करूँ, ताकि आप directly उसको plug and play करें और daily सुनें, तो भी मेरे दोस्त मुझे comment करके जरूर बताना, मुझे अच्छा लगेगा, खुशी होगी कि अगर मैं वो video बनाऊ और उससे किसी इंसान की life में कोई value या benefit एड़ हो सके, तो comment करके जरूर बताना. हम कई बार consciously नहीं, subconsciously उन habits को trigger कर जाते हैं. हमको उन patterns को change करना है, समझो मेरी बात को, हमको उसको control नहीं करना, conquer करना है, जीतना है उसको करना, जो कि हम अपने neurological level पर और subconscious mind के level पर करेंगे, तो मैंने इसको दो sections में divide किया है, जो पहला section है, वो है watch the urge and identify triggers, जो भी negative habit है, आप उसको देखो कि आप क्या करते हो basically, क्या चीज आपके mind में उस टाइम पर क्या करते हो, वो जो भी negative, चाहे वो smoking हो, चाहे वो porn का addiction हो, या चाहे वो unhealthy eating habits हो, क्या करते हो, जिसको छोड़ना चाहते हो, बड़ा consciously इसको देखना है, मेरी बात को आपको समझना पड़ेगा, बड़ा consciously देखो कि आप क्या करते हो, क्या करते हो, दूसरी चीज, क्यूं करते हो, आप एक pattern note करोगे, कि आप 24 गंटे वो काम वो आदत नहीं है आपके अंदर, ऐसा नहीं है कि आप 24 के 24 गंटे वो करते रहते हो, नहीं, जैसे मैंने एक recent वीडियो में भी एक example दिया था, कि मैं एक इनसान को जानता था, वो smoking बहुत करते थे, तो वो बोलते हैं कि यार, जब ये वाला बंदा मेरे पास आता है न, मैं पूरा दिन काम में लगा रहता हूँ, लेकिन जब ये बंदा मेरे पास आता है, तो मुझे cigarette की तलब हो जाती है, तो मैं इनके साथ जाकर के, वो सुटा लगा कर क्या आता हूँ, वैसे मुझे कई बार ध्यान में भी नहीं आता, पूरा पूरा दिन निकल जाता है, तो identify triggers, तो वो इनसान जो है, वो trigger है, और कई बार आपने देखा होगा, बहुत से लोगों के साथ ऐसा होता है, कि वो एक particular किसी shop से ही, cigarette खरीदते हैं, या कोई भी ऐसा खरीदते हैं, तो वो normal चल रहे हैं, लेकिन जैसे ही वो वहाँ से गुजरे, click हो गया, वो उस habit को करने लगते हैं, आपको कोई कुछ नहीं करना, किसी को नहीं रोकना, watch the urge and identify trigger, आंखे बंद करके, क्या करता हूँ, क्यों करता हूँ, इन दो चीजों को बड़े ध्यान, relive करना है उनको, ऐसे करना है, जैसे आप उसको, जी आप दुबारा से, वो जो real में आप हरकत करते हो ना, जो भी bad habit है, उसको आप दुबारा से अपने mind में करो, हो सकता है आपको, यारी आदत छुड़वा रहा है, क्या आदत बनवा रहा है, नहीं, मेरे साथ बने रहो, दूसरा, इसको visualize करने के बाद, आपने क्या करना है, remind yourself of your goal, आप अपने आपको अपना goal याद दिलाओ, देखो सबसे पहले आपने visualize कर लिया, अब सोचो कि आपकी जिन्दगी का goal क्या है, इस वाले portion के चार steps होंगे, सबसे पहला होगा why, जो भी आपकी जिन्दगी का goal है, मुझे वो क्यों achieve करना है, what is your why, हरे एक के पास एक reason होता है, मालनो मैंने life में कोई किसी चीज़ को हासल करना है, कुछ बनना या कहीं पहुंचना है, तो मेरे पास एक reason होगा, देखो अगर why नहीं है न तो दुनिया की सारी चीज़ें बेकार है, why is the mool mantra, सबसे पहली चीज़, reason, तो ये reason identify करो, कि मुझे ये goal क्यों achieve करना है, second, for whom, किसके लिए करना है, मुझे ये अपने father के लिए करना है, mother के लिए करना है, brother के लिए करना है, किसके लिए करना है, तीसरी चीज़ आपने visualize करनी है, अपने future self को, why, for whom, future self, देखो मैंने बोला ना, जो future self है, हम उसको कोई और बंदा समझते हैं, कि वो तो कल को हम बने, वो कोई और है, मैं नहीं हूँ, मैं तो अभी ये हूँ, इसलिए मुझे अभी pleasure से ही है, तो अपने future self को, आपने visualize करना है, अपने left और right दो तरफ से, जी हाँ, left में आपने, एक रास्ता निकालना, एक रास्ता निकालना right में, तो left में, जो future self है, उसको देखो, कि वो future self है, जो आपकी इस bad habit के कारण, अपनी life में success तक नहीं पहुँच सका, और वही right में, आप एक और रास्ता निकाल करके देखो, कि एक दूसरा future self है, जो आपने bad habit को conquer किया, उसके बाद, वो बड़ी healthy और happy life जी रहा है, वो बड़ा fit और बिलकुल, you know, young और energetic लग रहा है, उसके पास health और wealth और खुब पैसा और खुब धन समपत्ती सब कुछ है, तो इस चीज़ को आपने visualize करना है, अब यह visualize करने के बाद, आपने क्या करना है, सिर्फ mind में सोचना है कि जो अभी negative habit, जिसकी अर्ज को मैंने देखा, जिसके triggers को मैंने identify किया, मैं उसको छोड़ रहा हूँ, और उसको छोड़ने के साथ ही आपने क्या करना है, जो left वाला रास्ता भी आपने बनाया था न, जिसमें आप left side में अपने negative future self को देख रहे थे, down बड़े future self को देख रहे थे, अब आप उसको हलके से rub कर दो, ऐसे कर दो जैसे उसे मिटा दिया, कुछ भी आप कर दो, इसको delete कर दो, cut कर दो, इसे बहुत दूर ले जाके छोटा कर दो, या उसे rub कर दो, और सिर्फ और सिर्फ ऐसे right turn करके, सिर्फ उस right side वाले person को देखो, जो एक better future self था आपका, जो बहुत healthy, energetic, जिसको कपड़े बिल्कुल जच रहे थे, क्योंकि उसकी body, उसकी physique बिल्कुल healthy थी, fit थी, उसके चहरे पे एक smile थी, वो young लगा, आपका future self आज से 5, 7, 10, 15, 20 साल बात का हो सकता, लेकिन वो अभी के आपके younger self से भी young लग रहा था, उसको देखो सिर्फ, उसे visualize करो, दूसरा process है, breathe and delay, breathe किया, बड़ा slow और deep breathe, ऐसा आपने करना है 10 बार, 10 breath आपने लेनी है, 10 सांस अंदर और 10 सांस बार, लेकिन इसको भी आपने कैसे visualize करना है, आपने ये सांस लेकर के जानी है, अपने बिल्कुल जहां पर आपका spinal cord, आपकी read की हड़ी जो है, यहां बिल्कुल नीचे, जहां वो खत्म होती है, जहां इनसान का private part होता है, वहां तक, जिसको हम कई बार मुलाधार चक्र भी बोलते हैं, रूट चक्र भी बोलते हैं, वहां पर आपने अपनी सांस को बड़ा धीरे-धीरे और गहरा करके वहां लेकर जाना है, और वहां से फिर आपने इसको वापिस release करना है, एक सांस को 10 सेकंड लेकर के लो, ऐसा 10 बार आपने करना है, अब ये बिल्कुल जो है आपको ये आप रीड की हटी के अंड तक ही क्यों लेकर करके जाना है, ये कभी फ्यूचर आगे वीडियो में डिसकस करूँगा, लेकिन ये बहुत ही ज़ादा scientific practice है, scientific practice, ये आपको बहुत ज़ादा काम कर देगी, ये रिलाक्स कर देगी, और आप ये दस सांस लेने के बाद ना, इन सांसों पर ही फोकुस कर सोचना कुछ नहीं है इस टाइम पर, सिर्फ आपने देखना ये सांस अंदर गई और बाहर आई, और जैसे ही आप ये दस exercise खतम करो, उसके बाद आपने धीरे से आईज ओपन करनी है और कुछ नहीं सोचना है, जो भी आपको आपके सामने अबजेक्ट दिखता हो, बस उसे देखते रहे हैं, 10 सेकिंड, 20 सेकिंड, 1 मिनट, या जितनी देर के लिए भी से, कुछ नहीं कर, रिलाक्स, हमारा जो भी पूरा का पूरा निजाम है, हमारा वो chemical based है, हम पूरा का पूरा chemical लो चाहें, तो हमारा सारा system ना chemical driven है, हम मैंने बोला था starting में, कि हम किसी भी आदत में क्यों पढ़ते हैं, क्योंकि हमारे mind को pleasure chemicals मिलते, और अगर आपको याद हो, तो मैंने dopamine detox पर एक पूरा वीडियो, complete वीडियो बनाया था, कि कैसे chemicals हमारे system को पूरा govern करते हैं, और run करते हैं, तो जब भी हम को pleasure वाला काम करते हैं, तो ये chemicals हमारे brain में release होते हैं, अब जब हमने पहली बार, दूसरी बार, ये काम किया ना, हमें उससे मज़ा आया, हमारी body को मज़ा आया, हमारे mind को मज़ा आया, तो ये chemicals release हुए, और हमने identify किया हमारे brain में, कि ये काम दुबारा दुबारा करना चाहिए, क्योंकि इससे मज़ा आता है, लेकिन, दुबारा दुबारा करते करते आज हम इस level पर पहुंच चुके है या जिसका addiction जो आपको हो चुका है वो इस level पर हो चुका है कि ये काम करने के बाद मज़ा नहीं आता हाँ, अगर आपको कोई ऐसी addiction है ने तो आप note करोगे कि वो काम करने के बाद तो guilt होता है लगता है कि क्यों किया या क्यों इतना time social media पर waste कर दिया या क्यों ये एकदम से instant gratification अभी चाहिए, अभी चाहिए, अभी pleasure चाहिए कि चक्कर में ये लाख रुपे का phone खरीदा गया या कोई porn या कोई किसी भी तरह का addiction या time की wastage या गलत thoughts का दिमाग में आना ये क्यों हुआ जब आपको वो trigger मिला तो trigger मिलते ही वो chemicals हमारे brain में release हो जाते हैं तो अब आपने क्या करना है जब आपने ये deep breathing की exercise की और आप relax हो करके बैठे अपने आसपास किसी चीज को observe किया उसको observe करने के बाद फिर से एक बार अपनी आँखें बंद करने है अपनी आँखें बंद करके अब आपने कुछ ऐसी चीज को visualize करना है जिसके consequences negative नहीं है लेकिन वो आपको पसंद है वो हो सकता है आपकी कोई hobby हो कोई भी ऐसी चीज लेकिन उसके कोई negative consequences नहीं है ना आज और ना कभी आगे चलके किसी से बात करना हो सकता है थोड़ी देर के लिए किसी इंसान के बारे में सोचना हो सकता है अपने future self के बारे में अच्छा अपना visualize करना हो सकता है कि कैसे आप जिंदगी में तरक्की कर रहे है और कैसे एक बड़िया इंसान बन रहे है कैसे चीजें आपकी तरफ attract होकर क्या आ रही है कुछ भी अच्छा आपको सोचना है क्योंकि थोड़ी देर पहले आपने क्या किया था watch the urge जब आपने urge को relive किया आपने mind में देखा triggers को identify किया तो आपको वो जब आपने relive किया ना moment क्योंकि हमारा जो mind है यह imagination और reality में फर्क नहीं करता तो जैसे ही आपने उसे relive किया तो आपके mind में फिर से वो chemicals release होई होगे वो dopamine और वो खुशी वाले top up बोपा जो भी pin होते हैं वो release होगे तो वो release होने के बाद आपने उसका जो association था वो अपने goal के साथ अपनी breath के साथ और किसी और healthy habit या happiness वाले factor के साथ उसका association establish करना है अच्छा इसको करने से आप एक चीज़ को note करेंगे कुछ ही दिन के अंदर आप देखेंगे सिर्फ 5 या 6 दिन के अंदर आपकी habit जो है आप उससे थोड़ा सा distance maintain करने लग जाएंगे तो जब भी कोई आपको ऐसा बोले कि मैं आपकी आदत ये 5 मिनट में छोड़वा सकता हूँ ये वो गलत है हो सकता है method बहुत genuine हो लेकिन वो छुड़वाना नहीं है वो suppress करना है दबाना है और जब भी हम किसी negative या किसी भी गलत चीज़ को अपने अंदर दबाते हैं न तो वो बाहर तो उसके result नहीं दिख रहे है लेकिन उसके result अंदर देखने लग जाते है क्योंकि हमारा mind उससे suppress कर रहा है जो चीज मैंने आज आपको बताई है आपको suppress नहीं कर रही है किसी भी चीज़ को ये उसको conquer कर रहे है आप उसके उपर जीत हासल कर रहे हो आप अपने mind में rewire कर रहे हो अपने brain को patterns को rewire कर रहे हो ये छोटी सी practice आपने करनी है और यकीन मानो इसको करने में आपको total 5-7 minute से ज़्यादा नहीं लगेंगे और जो आप visualization last में करो अगर आप उसको जितना देर तक कर पाओ 2 minute, 4 minute, 6 minute, 10 minute उतना ज़्यादा benefit आपको मिलने वाला है जो मैंने सांसे आपको बोली 10 अगर आप उसकी intensity धीरी-दीरे बढ़ा सको 12, 13, 15, 20, 25, 30, 50 कर सको आप 5-7 तो आप देखोगे कि आपकी meditation भी हो रही है और आप अपने अंदर से neurological changes भी create कर रहे हो और मैं दावा करता हूँ अगर आपने इस एक practice को किया न मैं आपको दावा क्योंकि मैंने बहुत सारे लोगों को इस से result लेते हुए देखा है अगर आपने इसको किया तो आप किसी भी चीज को conquer कर सकते हो और एक better future self की तरफ आगे बढ़ सकते हो यही मैं चाहता हूँ और यही आप लोगों के लिए दुआ करता हूँ बस आपने क्या करना है अगर आप चाहते हो कि मैं ready made आपको एक template बना करके एक visualization का format बना करके विडियो के माद्धम से देदू जिसको आप रोज सुन सकें मुझे आपने comment करके बताना है और कुछ भी नहीं करना और बहुत जल्दी visualization से related बहुत से videos आने वाले हैं और फिर हमारी एक series शुरू होने वाली है personality development की वैसे ये video भी आपकी personality में चार चांद लगा सकता है इसलिए अगर video अच्छा लगे like करके जरूर बताएं और लोगों के साथ इसको share करें ताकि लोग इससे benefit ले सकें और अपनी बुरी आदतों को छोड़ सकें आपकी जिन्देगी खुशियों से भरी हो और हर बुरी आदत से आप दूर रहें क्योंकि once in a while हो तो चलता है लेकिन अगर आदत बन जाए तो उससे दूर रहना ही ठीक है I wish you lots and lots of peace, tons of happiness and bundles of success in your life Be happy, be alive